इस वक्त देश को बदलना है। कब तक, आखिर कब तक हम लोग अपने हक के लिए लड़ते रहेंगे? सरकार आती है और जाती है, लेकिन देश की जो समस्या है कौन समाधान करेगा? अभी देश में सबसे महत्वपूर्ण समस्या है बेरोजगार। युवा बेरोजगार है, हर घर में एक या दो बेरोजगार है। बीजेपी के घर में भी बेरोजगार है, एजीपी के घर में भी है और कांग्रेस के घर में भी है। लगभग सभी के घर में बेरोजगार युवा है। हाल ही में आसाम में जॉब मेला लगा था, कितनों को जॉब मिला? मिला कि नहीं? मिलेंगे भी क्यों? अगर सबको जॉब मिलेगा तो राजनीतिक दल कैसे राजनीति करेंगे? आज आपको एक नॉन पॉलिटिकल फाउंडेशन के बारे में बताऊंगी, देश की बात फाउंडेशन। देश की बात फाउंडेशन सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक मुद्दों का पुनर्जागरण करती है। देश में बढ़ती नफरत को खत्म करके सकारात्मक राष्ट्रवाद की विचारधारा को लेकर बढ़ रही है। हमारा मिशन में देश में बढ़ती एक दूसरे के प्रति नफरत को खत्म करके आपस में मोहब्बत के आधार पर एक दूसरे को जोड़ने के काम करती है। और जिस तरह से देश में बढ़ती बेरोजगारी है उसको लेकर देश की बात फाउंडेशन ने एक रोजगार नीति तैयार की है। नमस्कार, मैं पलाक्षी दास। मैं आज आपको कुछ शब्द बताने आई हूँ। भारत इस समय समस्याओं से जूझ रहा है, जैसे बेरोजगारी की समस्या है, सामाजिक वित्तीय समस्या है। आज सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी की समस्या है। यह समस्या बरसों से चली आ रही है, लेकिन अभी तक किसी ने बेरोजगारी की समस्या को हल करने का रास्ता नहीं निकाला है। क्यों रास्ता निकाले? अगर बेरोजगारी से समस्या का समाधान होता है तो राजनीतिक दल कैसे राजनीति करेंगे? इसीलिए बेरोजगारी पर फोकस देते हुए देश की बात फाउंडेशन देश के लोगों के बीच आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक पुनर्जागरण के लिए काम कर रहा है। देश की बात फाउंडेशन का उद्देश्य भारत के हर नागरिक के मन में देशभक्ति की भावना पैदा करना है। हमारा मानना है कि हमारा देश तभी आगे बढ़ेगा जब देश का हर नागरिक सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक रूप से मजबूत होगा। हम ना केवल बेरोजगारी की समस्याओं को हल कर रहे हैं, बल्कि सभी सामाजिक, वित्तीय, राजनीतिक क्षेत्रों में पैदा हुए समस्याओं का भी समाधान कर रहे हैं। ये कोई राजनीतिक दल नहीं, बल्कि पूरी तरह से गैर राजनीतिक संगठन है। फाउंडेशन में हर कोई शामिल हो सकता है। ये एक राष्ट्र निर्माण अभियान है। यहाँ सबकी हिस्सेदारी की बात की जाती है।
लोग इस फाउंडेशन के माध्यम से भिन्न समस्याओं के खिलाफ अपनी बात रखने में सक्षम होंगे और आपकी आवाज दिल्ली तक गूंज उठेगी। यदि आप देश की बात में शामिल होना चाहते हैं तो नीचे लिंक और देश की बात फाउंडेशन के साथ संपर्क कर सकते हैं। इसकी संस्थापना माननीय श्री गोपाल राय ने की है। वो दिल्ली के कैबिनेट मंत्री है। संगठन का जन्म उनके अपने विचारों से हुआ है। मैं सभी देशवासी, असमवासियों से कहना चाहती हूँ, अगर देश को बदलना चाहते हैं, समाज को बदलना चाहते हैं, असम को बदलना चाहते हैं, तो देश की बात फाउंडेशन से जुड़िए। धन्यवाद।
देश की बात फाउंडेशन के साथ आप लोग वेबसाइट के माध्यम से भी जोड़।